जय हिंद किसान भाइयों, आज के वीडियो का टॉपिक बहुत खास है उन सब किसान भाइयों के लिए जो पोल्ट्री फार्मिंग करते हैं, मुर्गी पालन करते हैं और देसी मुर्गी का काम करते हैं। किसान भाइयों, आज मैं अपने स्टॉक पर आपको लेकर आया हूं अपने फार्म में। आप देख सकते हैं हमने केज में जो है एक पिछले लास्ट टाइम वीडियो डाली थी कि केज में देसी बर्ड कैसे रखा जाता है। आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये सारा देसी बर्ड हमारे पास डबल एफ जी ब्रीड जो है केज में है। ये जो बर्ड है हमारे पास रंगीन मुर्गी जो हमने डाली हुई है सारी केज में डाली हुई है। और किसान भाइयों, मैं चाहूँगा इससे पहले अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और आज का वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि काफ़ी किसान भाइयों ने क्या किया लास्ट टाइम मेरे पास अभी कुछ फ़ोन कॉल्स आई कि सर हमने आपकी वीडियो देखकर हमने अपने बर्ड्स को जो है केज में मूव करना शुरू कर दिया। काफ़ी फ़ोन भी आने लगे, कमेंट भी आ रहे थे। तो मैं आपको फिर से एक बात बताना चाहूँगा, देखिए आप डीप लीटर में फार्मिंग कर रहे हैं, मतलब नीचे कर रहे हैं आप फार्मिंग, या आप केज में कर रहे हैं, इन दोनों में बहुत ज़्यादा ज़मीन आसमान का अंतर है। अगर आप केज में कर रहे हैं तो आपको उसके बारे में एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। ये बिल्कुल ठीक है कि केज में बर्ड रखने से बीमारी बहुत कम आती है, कॉक्सी वगैरह इस तरह की, जैसे हम बात कर लेते हैं सीआरडी, इस तरह की बीमारियां नहीं आती क्योंकि जो भी गंदगी होती है मुर्गी को दाना खिलाते हैं सीधा नीचे गिरती है, बीट नीचे गिरती है, जैसे आप देख रहे हैं। केज में आप देसी बर्ड को तभी रखें जब आपको इसके बारे में पूरी तरह से एक्सपीरियंस हो। दूसरी बात, किसान भाई हमसे पूछ रहे थे कि सर हम भी जो है देसी बर्ड डालना चाह रहे हैं, कौन सी वैरायटी का डालें, किस ब्रीड का डालें। किसान भाइयों, ये जो ब्रीड है हमारे पास, ये डबल एफ जी ब्रीड है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस ब्रीड की सबसे बड़ी खासियत, ये देसी बर्ड में सबसे अच्छी ग्रोथ करने वाली मुर्गी है। और आपको एक और चीज़ से आश्वस्त करना चाहूँगा मैं, क्योंकि होप ब्रीडर्स के ब्याह पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, जो हमारी कंपनी का, हमारी फर्म का नाम है। हमारे पास आपको कड़कनाथ, डबल एफ जी, देसी हसील, डक, खाकी कैम्बल है ना, इसके अलावा और भी काफ़ी सारी आर आर, रोड आइसलैंडर, इस तरह की ब्रीड्स मिल जाएंगी। आपने इस चीज़ का ख़ास तौर पे ध्यान रखना है कि जब भी आप ब्रीड डालें, आप इस चीज़ को श्योर कर लें कि आपके एरिया में कौन सी ब्रीड ज़्यादा सर्वाइव करती है, एफ सी आर रेशो क्या है। ख़ास तौर पे जब मैं एफ सी आर की बात करता हूँ, जो हमारा ये देसी बर्ड है डबल एफ जी, इसकी जो एफ सी आर इसका है काफ़ी अच्छा है। अगर मैं बात करता हूँ, लगभग एक किलो खाने के बाद ये 300 ग्राम के आसपास जो है अपना एवरेज वेट देता है। इसके अलावा काफ़ी किसान भाइयों को मैं बताना चाहूँगा कि आपने जब भी फार्म करना है, क्योंकि सबसे पहले ब्रीड का चुनाव ज़रूरी है, इसके बाद ये तय करना बहुत ज़रूरी है ख़ास तौर पे देसी मुर्गी पालन में कि आप ये काम कर किस पर्पज़ के लिए रहे हैं, अंडे के लिए कर रहे हैं या चिकन के लिए, मीट के लिए कर रहे हैं। अगर आप अंडे के लिए कर रहे हैं तो उसका फीड शेड्यूल अलग है, काफ़ी वीडियोस में बता चुका हूँ। अगर आप अंडे के लिए कर रहे हैं फीड शेड्यूल अलग है, अगर आप चिकन ब्रीड के लिए कर रहे हैं तो फीड शेड्यूल अलग है। इसके अलावा कुछ कमेंट्स आते हैं कि सर इसका अंडा कहाँ बिकता है, अगर हम बड़े लेवल पे अंडा अगर हम बेचना चाहिए तो अंडा कहाँ बिकता है। किसान भाइयों मैं बताऊँ, आप इसका अंडा जो है बेचने के लिए वैसे तो खुद अगर मार्केट बनाए बहुत ही बढ़िया, क्योंकि इसका अंडा बेचने के लिए आपको पहले से प्रयास करना पड़ेगा। अगर कोई आपसे कंट्रैक्ट में ले रहा है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में करवा रहा है, तभी आप जो है अंडे के पर्पज़ के लिए इसे डालें, नहीं तो आप इसे जो है चिकन पर्पज़ के लिए डालें, वो सबसे बढ़िया रहेगा। अगर आप छोटे स्तर पर कर रहे हैं सौ दो सौ मुर्गी के लिए, तो आप अंडे के लिए इस काम को कर सकते हैं। इसके अलावा चिक्स के रेट के लिए अगर बात आती है तो चूजा लेने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। और चूजे का रेट मैं आपको बताना चाहूँगा, डेली का रेट होता है चूजे का, कोई ऐसा फिक्स नहीं है पैरामीटर के इसका रेट क्या है, क्योंकि पोल्ट्री के अंदर चाहे वो फीड है, चाहे वो चिक्स है, चाहे वो चिकन है, कुछ भी है, अंडा है, सबका रेट डेली निर्धारित होता है, डेली का अलग अलग रेट होता है किसान भाइयों। इसके अलावा आपने इन चीज़ों का फिर से मैं बताना चाहूँगा बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है कि फीडर ड्रिंकर वगैरह अच्छी तरह से साफ़ सफाई रखें प्रॉपर, आपने बर्ड का टाइम टाइम पे आप डीवॉर्मिंग करना बहुत ज़रूरी है। सबसे बड़ी कमी कुछ किसान भाई बोलते हैं उनका बर्ड जो है नीचे पंख लटका के बैठ गया है या कुछ इस तरह का महसूस करा, तो आपको बताऊँ कि पेट में कीड़े होना, डीवॉर्मिंग करनी बहुत ज़रूरी है। डीवॉर्मिंग किसी भी आप अच्छे जो है वेटनरी शॉप पर जाएं, वहाँ से डीवॉर्मिंग की दवाई का पता करके आप डीवॉर्मिंग महीने में नहीं तो 45 दिन में एक बार ज़रूर करें अपने बर्ड की। कई बार बर्ड कुछ गलत खा लेता है उसकी वजह से भी, क्योंकि ये डीवॉर्मिंग करना उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो खास तौर पे फ्री रेंज फार्मिंग करते हैं, जो आगे में खुला छोड़ के फार्मिंग करते हैं उनके लिए। इसके अलावा किसान भाइयों, पूरा वीडियो कैसे लगा नीचे कमेंट करके बताना। आपके द्वारा दिया गया लाइक मेरी मेहनत में चार चांद लगा देता है, और चैनल सब्सक्राइब कर ही लिया होगा तो उसके बारे में मैं आपको नहीं कहूँगा। अब आपसे मैं ये जानना चाहूँगा आप किस शहर से हैं, आपका गांव कौन सा है, आपका ज़िला कौन सा है, क्योंकि मैं चाहता हूँ हम अपने अपने एक्सपीरियंस, अपना अपना तजुर्बा अपने अपने क्षेत्र से शेयर करें हमारे चैनल के, आपके खुद के चैनल के माध्यम से। इसके अलावा अगर आप अभी तक हमारी ऐप Kissan Junction के साथ नहीं जुड़े, जो गूगल प्ले स्टोर पर मिल जाएगी, हमारी ऐप के साथ जुड़े। हमारी वेबसाइट www.kissanjunction.in के माध्यम से भी जुड़ सकते हैं। हमारी ऐप का इतना सा लक्ष्य है पूरे भारत के किसानों को संगठित करें, हमारे द्वारा पैदा किया गया अनाज प्रोड्यूस डायरेक्टली हम फार्मर तक पहुंचा सकें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।